Hey guys, very very good afternoon. कैसे हैं सभी लोग? यस गाइस, जल्दी से बताइए, am I live? A very very good afternoon. Okay तो दोस्तों फाइनली वो दिल वो घड़ी आ चुकी है जब हम करने वाले हैं Economics Chapter 4 का राइट फुल रिवीजन हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। तो Economics Chapter 4 Markets से रिलेटेड हमारे चैप्टर है। काफी सारे स्टूडेंट्स को इसमें बहुत दिक्कतें होती है, तो सारी दिक्कतें आपकी हमारे इस रिवीजन सीरीज से क्लियर हो सकती है। अगर आपने पहले ये चैप्टर नहीं पढ़ा है फिर भी आप ये रिवीजन सीरीज देख सकते हैं। अगर आपने ये चैप्टर मुझसे पढ़ा है पहले, बहुत अच्छी बात है, जबरदस्त और जबरदस्त रिवीजन होगा। आपने चैप्टर मुझसे नहीं पढ़ा है, कोई दिक्कत नहीं है, रिवीजन है देख, कोई दिक्कत नहीं। चलिए सो स्टार्ट करते हैं। आज हम इसके यूनिट 1 के रिवीजन से स्टार्ट करेंगे। सो Economics Chapter 4 में टोटल 3 यूनिट्स हैं, तो पहला यूनिट का सेशन आज हम स्टार्ट करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने के पहले जो लोग मुझे नहीं जानते उन सबको बता दो कि I am Mohnish Vora, I am a Chartered Accountant and दोस्तों मैं आप सबको ca foundation का economics एंड BCK पढ़ाता हूं। दोस्तों आ, अभी कल से हमारा जो है स्टार्ट हो रहा है, आ, कल से सॉरी मंडे से हमारा स्टार्ट हो रहा है MCQ premier league, right. So MCQ premier league जो है ये पूरा का पूरा फ्री हमारा सीरीज हमने आपके लिए स्टार्ट किया बेटा। Unacademy के स्पेशल क्लासेस में हमने ये आपके लिए सीरीज स्टार्ट की है। 1 बजे है ना, मंडे को 1 बजे इसका पहला सेशन है हमारे Unacademy के स्पेशल क्लास पे। फ्री क्लासेस सबके लिए जरूर आइए। मैं एंड प्रणव सर हम दोनों मिलके ये सेशन लेने वाले हैं स्पेशल क्लास पे। पहली बार आप दो एजुकेटर्स को एक सेशन में देखने वाले हैं, राइट। एंड साथ ही साथ दोस्तों आज हमारा 2 बजे मैंने जैसे बोला था Economics Chapter 4 का रिवीजन होगा एंड 7 बजे आज हम करने वाले हैं BCK Chapter 5, 7 बजे से लेकर 9 बजे तक। यस, 2 घंटे का सेशन होने वाले बेटा, 7 टू 9 पीएम। BCK Chapter 5 का आज 2 घंटे का सेशन होगा। 2 आवर्स में हम BCK Chapter 5 को खत्म टाटा बाय बाय करने वाले हैं, समझ में आ रहा है? तो आप सबको यार ये सेशन जरूर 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 देखना है। एंड अब आपको मंडे से हमारी जो नई टाइमिंग है वो जानना बहुत जरूरी है। मंडे से बेटा मैं ca foundation जून 22 वाले बच्चों के लिए, है ना, जून 2022 वाले बच्चों के लिए हम क्या करने वाले हैं, 1 पीएम को मैं लाइव आऊंगा। 1 पीएम को बेटा मैं लाइव रहूंगा। सिर्फ ये एक समय होगा हमारा 1 पीएम टू 2 पीएम, ठीक है। तो बस ये एक समय हमारा 1 पीएम को मैं लाइव आऊंगा। अब से, कब से बताइए, मंडे से, ये मैं मंडे का समय बता रहा हूं। 7 बजे की क्लास अब से नहीं होगी जून वाले बच्चों के लिए। 7 बजे वाली जो क्लास है वो हमारे नवंबर 22 वाले बच्चों के लिए है।
है ना। तो सात बजे हम जो सेशन लेंगे वो नवंबर 22 वाले बच्चों के लिए मैं लूंगा बेटा, कितने बजे बताइए, सेवन पीएम को। तो प्लीज इस चीज को नोट करके रखेंगे। यस, एंड पहला सेशन ही हमारा एमसीक्यू प्रीमियर लीग वाला है, पहला सेशन ही हमारा एमसीक्यू प्रीमियर लीग वाला है, राइट, एक बजे मंडे को, तो सबको आना है एक बजे मंडे को, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट आ, दोस्तों आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, मुझे फॉलो कर लेना Unacademy ऐप पे। फॉलो करने की लिंक आपके वीडियो के लाइव चैट बॉक्स में पिन कर दी गई है। दोस्तों हमारे अगर सारे सेशन की लिंक्स आपको चाहिए तो इस लिंक पे जाके आपको मेरे सारे सेशंस एक जगह पे आपको मिल जाएंगे। एंड साथ ही साथ जो है दोस्तों economics BCK सब मिल जाएगा आपको यहाँ पे। Unacademy पे बेटा अगर आप हमसे फुल को स्ट्रक्चर्ड वे में पढ़ना चाहते हैं तो आप Unacademy प्लस या आइकॉनिक का Subscription ले सकते हैं, हमारी बैचेस ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों में सेम बैचेस होती है लेकिन प्लस में पीडीएफ नोट्स होता है एंड आइकॉनिक में एडिशनल बेनिफिट्स मिलते हैं, one to one life mentorship, printed books. तो अभी हमारा आरटीपी बैच चल रहा है जून 22 वाले बच्चों के लिए and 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 November CA foundation November 22 वाले बच्चों के लिए एकाग्रता 1.0 एंड 2.0 ये बैच स्टार्ट होने वाला है। 1.0 26 मई को होगा, 2.0 16 जून को होगा। बहुत जबरदस्त बैच होगी, जरूर इसमें आप सबको आना है, राइट। आ, जो है प्लीज ध्यान दीजिए, आप जो है Unacademy प्लस या आइकॉनिक का Subscription ले सकते हैं। अगर आप MVSIR code use करते हैं तो आपको एडिशनल डिस्काउंट्स मिल जाते हैं। मुझे बताइए यार, क्या आप सब लोग रेडी हैं? मुझे बताइए fast, are you guys ready for economics chapter 4 unit 1? थोड़ा सा सुपर फास्ट हम करना चाहेंगे रिवीजन, जल्दी बताइए क्या आप रेडी हैं, मुझे बताइए। यस यस यस। तो साक्षी जी ने एक सवाल पूछा है, जो सवाल हमें बताना जरूरी भी है, ठीक है। तो अच्छा हुआ उन्होंने हमें अभी से ही ये क्वेश्चन पूछ लिया। चलिए बढ़िया है, बता देता हूं आपको एक बार। तो जैसे आपको यहां पे दिख रहा होगा एमसीक्यू प्रीमियर लीग में मैंने आपको बोला है कि यहां पे मैं आपको आ, एक बजे मंडे मंडे वेनसडे फ्राइडे है ना, तो हमारा जो है एमसीक्यू प्रीमियर लीग जो है बेटा वो मंडे से स्टार्ट होगा 1 पीएम को, right. So Monday, Wednesday and Friday ये होगा एमसीक्यू, आपका क्विज होगा। कहां पे होगा ये बताइए, एमपीएल कहां पे होगा हमारा, ये होगा स्पेशल क्लास पे। एंड जो रिमेनिंग डेज है, जैसे बच गए बेटा ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे, जो रिमेनिंग डेज है उसमें हम इस रिवीजन को ही कंटिन्यू रखेंगे। तो हमारा जो अभी Economics Chapter 4 का रिवीजन चल रहा है ये चार पांच सेशन तक चलेगा। तो ये नेक्स्ट वीक में हमारा ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे को अगले सेशंस होंगे, ठीक है। तो डेली एक बजे, मेरा एक ही टाइम है, डेली एक बजे अब आपको आना है जून 22 वाले बच्चों को। समझ में आ गया?
चलिए डन डना डन। अब हम आते हैं जल्दी से कंटेंट पे, आ जाओ जल्दी से, चलिए ओके, चलिए यस। तो सबसे पहले बेटा जो कॉन्सेप्ट हमारे इस आ, हमारे इस चैप्टर में आता है, सबसे पहला कॉन्सेप्ट आता है बेटा कि प्राइस है ना, प्राइस का कॉन्सेप्ट कहां से आता है कि व्हाट इज प्राइस है ना। तो प्राइस को समझाने के लिए, प्राइस का मतलब क्या होता है ये समझाने के लिए इंस्टीट्यूट ने आपको बताया कि देखिए यार, देखिए सुनिए बात ध्यान से, बोलते हैं दो टाइप के गुड्स होते हैं, एक होते हैं फ्री गुड्स, एक होते हैं इकोनॉमिक गुड्स। फ्री गुड्स ऐसे गुड्स होते हैं बेटा जो फ्रीली अवेलेबल है, जिसके लिए हमें किसी को भी कुछ पेमेंट नहीं करना पड़ता, which are free and have zero price, उसे फ्री गुड्स बोलते हैं। तो क्या है इसका एग्जाम्पल, जैसे कि हवा, सनलाइट एटसेट्रा। मैं हमेशा बच्चों को बोलता हूं कि गहरी सांस लेके देखो, क्या आपने किसी को पेमेंट किया इसके लिए? नहीं, फुकट में है, तो वही तो है एयर, फ्री गुड। वैसे ही इकोनॉमिक गुड्स जो है, economic goods are scarce in relation to their demand and have an opportunity cost, है ना। तो इकोनॉमिक गुड्स को खरीदने के लिए आपको मार्केट में क्या देना पड़ता है, उसके लिए कुछ पैसा देना पड़ता है। तो वो जो पैसा आप देते हैं उस इकोनॉमिक गुड को खरीदने के लिए, उसे ही हम प्राइस बोलते हैं। तो कोई भी चीज जो हम मार्केट में जाके खरीदते हैं, बेचते हैं, उसे हम इकोनॉमिक गुड्स बोलते हैं। और इकोनॉमिक गुड्स को खरीदने के लिए जो हम मार्केट में पैसा देते हैं उसे ही उसकी प्राइस बोलते हैं। बोलते हैं कि इकोनॉमिक गुड्स में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होती है। जैसे अगर मेरे पास दस हजार रुपए है और अगर दस हजार रुपए में मैंने मोबाइल फोन खरीद लिया, अगर दस हजार रुपए का मैंने मोबाइल फोन खरीद लिया, तो वही दस हजार रुपए से अब मैं कपड़े नहीं खरीद पाऊंगा। तो हमेशा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट इन्वॉल्व होता है इकोनॉमिक गुड्स के केस में। तो बोलते हैं प्राइस क्या है, बोलते हैं price is the quantity of money necessary to acquire a good और अ सर्विस। एकदम चिल्टू बात है। नेक्स्ट बात बेटा इसमें आती है, देखेंगे value in use versus value in exchange. Value in use versus value in exchange. बोलते हैं वैल्यू इन यूज का मतलब क्या है, it refers to the usefulness और द यूटिलिटी और the attribute which a thing may have to satisfy human needs. जैसे कि बेटा मैंने बोला कैलकुलेटर, कैलकुलेटर का वैल्यू इन यूज क्या है, बोलते हैं कैलकुलेटर को हम यूज कर सकते हैं कैलकुलेशन करने के लिए, है ना। तो एग्जाम्स में हमारे कैलकुलेशन को आसान बनाने में हेल्प करता है कैलकुलेटर। तो उसका वैल्यू इन यूज क्या है बताइए, कि वो हमें कैलकुलेशन में हेल्प करता है। वैल्यू इन एक्सचेंज क्या है, कि अगर मुझे कैलकुलेटर को मार्केट में जाके खरीदना है, वो होता है वैल्यू इन एक्सचेंज। तो देखो क्या लिखा है, value in exchange is the economic value, is the amount of goods or service which may which we may obtain in the market in exchange of a particular thing. मतलब पैसा देके हम जब एक कैलकुलेटर खरीदते हैं, कितना पैसा दिया एक कैलकुलेटर के लिए, वो उसकी वैल्यू इन एक्सचेंज बताता है। मतलब कि बेटा प्लीज बात को समझना कि जैसे मेरी बात थी, सुनिए ध्यान से, अगर एक कैलकुलेटर बेटा आता है तीन सौ रुपए का, है ना, अगर तीन सौ रुपए का एक कैलकुलेटर आता है तो मुझे एक बात बताइए, अगर मैं कैलकुलेटर खरीदने जाऊं तो मुझे भी तीन सौ का मिलेगा, अगर सम्यक कैलकुलेटर खरीदने जाए उसको भी तीन सौ का मिलेगा, अगर क्रिश खरीदने जाए उसको भी तीन सौ का मिलेगा। समझ में आ रहा है? अच्छा, वैसे ही वैल्यू इन यूज, जैसे हमने क्या बोला वैल्यू इन एक्सचेंज ना, ये बार बार बदलता नहीं है, ये सब लोगों के लिए सेम रहता है, लेकिन वैल्यू इन यूज जो है ये अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग होता है। जैसे कि बेटा समझो आप एक सीए स्टूडेंट हैं, तो सीए स्टूडेंट के लिए कैलकुलेटर की वैल्यू इन यूज बहुत ज्यादा है, लेकिन इन इनके ही कंपैरिजन में अगर कोई व्यक्ति है बेटा जो डॉक्टर की पढ़ाई कर रहा है, जो एमबीबीएस की पढ़ाई कर रहा है, तो एमबीबीएस की पढ़ाई में आपको कैलकुलेटर का उतना ज्यादा यूज कंपैरेटिवली नहीं होता है। तो हम क्या बोलेंगे कि सीए स्टूडेंट के लिए सीए स्टूडेंट के लिए कैलकुलेटर का वैल्यू इन यूज ज्यादा है, लेकिन एक एमबीबीएस के स्टूडेंट के लिए कैलकुलेटर का यूज उतना ज्यादा नहीं होता। तो हम बोलेंगे वैल्यू इन यूज जो है ना, ये अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग होता है, लेकिन वैल्यू इन एक्सचेंज सबके लिए सेम होता है। समझ में आ रहा है? तो हमारा वैल्यू इन यूज चूंकि ये बार बार बदलता है, इसलिए हम वैल्यू इन यूज की बातें economics में नहीं करते इस चैप्टर में। हम इस चैप्टर में वैल्यू इन एक्सचेंज की बात करते हैं, मतलब प्राइस की बात करते हैं कि किसी प्रोडक्ट को खरीदने के कितना प्राइस देना पड़ेगा, हम उसकी बात करते हैं। हम वैल्यू इन यूज की बात इस चैप्टर में नहीं करते। दूसरी बात बोलते हैं in economics we are only concerned with the exchange value. बहुत बार लोग ना सेंटिमेंटल वैल्यू भी जोड़ देते हैं, है ना। जैसे कि जैसे कि बेटा समझो, जैसे कि बेटा समझो, हाँ प्लीज ध्यान देंगे, जैसे कि सुनिए ना प्लीज, जैसे कि अभिषेक ने अभिषेक ने क्रिश को बोला, अभिषेक ने क्रिश को बोला कि क्रिश अपनी ये कार मुझे दे दे। अभिषेक ने क्रिश को बोला कि क्रिश ये कार मुझे दे दे, जिंदगी भर तू जो बोलेगा मैं वो करूंगा, तू जो काम बोलेगा वो करूंगा। अब इसने जो इन रिटर्न जो कंसिडरेशन दिया है कि आप जो बोलेंगे वो काम करेंगे, इसकी कोई वैल्यू निकाल सकते क्या अपन? नहीं। तो ये सब चीजों की बात हम economics में नहीं करते। ये क्या है, बोलते हैं consideration such as sentimental value mean little in a market economy. इसका कोई सेंस नहीं है मार्केट इकोनॉमी में, हम इसको कंसिडर नहीं करते हैं, है ना, क्योंकि ये बहुत ही सब्जेक्टिव होता है चीज ऐसा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बेटा meaning of a market. Market क्या होता है? बोलते हैं मार्केट कोई भी ऐसी जगह है, it is a collection of buyers and sellers with potential to trade, है ना। ऐसी जगह है जहां पे बायर्स एंड सेलर्स आके मिलते हैं एंड सेल हुआ, मतलब देर क्या लिखा है, पोटेंशियल टू ट्रेड, मतलब जरूरी नहीं कि हमेशा ट्रांजैक्शन हो, जैसे समझो आप अगर मॉल में घूमने जाते हैं, ठीक है, तो ज्यादातर टाइम आप मॉल में टाइम पास करने जाते हैं, है ना, एसी की हवा मिल रही है, टाइम पास करो। तो हम क्या विंडो शॉपिंग करने जाते हैं। तो जब आप विंडो शॉपिंग करने जा रहे हैं मॉल में, विंडो शॉपिंग मतलब क्या, बस चीजों को देखने का, खरीदने का नहीं। तो क्या हुआ, आप गए मार्केट में, बायर एंड सेलर मिले, लेकिन ट्रेड हुआ नहीं। तो क्या उसको मैं, उस मॉल को मैं मार्केट नहीं बोलूँगा क्या, उसको भी मार्केट बोलूँगा। समझो आप मॉल में गए, आप, आपने कोई चीज खरीद ली, तो भी वो मार्केट ही कहलाएगा। तो बोलते क्या कि collect, market is a collection of buyers and sellers with the potential to trade, मतलब ट्रेड हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, ऐसा बोला जा रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते नेक्स्ट बोलते हैं market need not be formal और held in a particular place. बेटा आजकल टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा अपडेटेड हो चुकी है कि अब जरूरी नहीं कि हमारा मार्केट कोई एक पर्टिकुलर जगह पे हेल्ड हो, है ना। अब, अब आजकल क्या होता है, अब घर पे बैठे बैठे चीजें ऑनलाइन भी तो ऑर्डर कर सकते हैं, कहीं पे जाने की जरूरत थोड़ी ना पड़ती है। तो बोलते हैं अब आजकल ऐसा जरूरी नहीं कि मार्केट कोई पर्टिकुलर जगह पे ही होता है जहाँ पे जाके ही आप चीजें खरीद सकें। तो जरूरी नहीं कि आजकल सिर्फ फिजिकल फॉर्म में मार्केट हो, ऑनलाइन मार्केट भी होता है, जैसे आप सबको पता है Quikr, OLX, Flipkart, Amazon etcetera. समझ में आ रहा है? आगे फिर बात आती है बेटा elements of market. Elements of market मतलब क्या, मार्केट के ऐसे कौन से फीचर्स है जिसके बगैर मार्केट हो ही नहीं सकता, बन ही सकता। मतलब कि important, important components of market, उसे बोलते हैं एलिमेंट। इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट क्या बताइए फास्ट, कंपोनेंट्स ऑफ मार्केट क्या है, बोलते हैं बायर्स एंड सेलर्स के। ऑब्वियस सी बात है, अगर बायर्स एंड सेलर्स होंगे तो ही मार्केट फॉर्म हो सकता है। नेक्स्ट, अ प्रोडक्ट और अ सर्विस। बेटा बायर और सेलर मिलके अंताक्षरी तो खेलेंगे नहीं, वो प्रोडक्ट या सर्विस को खरीदने बेचने की बात करेंगे। हाँ नेक्स्ट फिर आता है बार्गेनिंग फॉर अ प्राइस। ये बहुत बच्चों को दिक्कत होती है बार्गेनिंग वाले शब्द से, क्योंकि हमको लॉजिक नहीं बता रहा था, हम क्या बताइए कॉमन सेंस की, कॉमन सेंस भी नहीं बोलना चाहिए इसको, कॉमन पार्लांस बोलना चाहिए कि जो लेमैन जिस लैंग्वेज में बात करते हैं हमको वही मतलब पता रहता है। तो बार्गेनिंग का मतलब हमें लगता है डिस्काउंट मांगना, लेकिन बार्गेनिंग का एक्चुअल मतलब होता है power to influence the price. तो बोलते हैं हर एक मार्केट में या तो बायर के पास हो सकता है प्राइस को इन्फ्लुएंस करने का पावर, प्राइस को बदलने का पावर, या सेलर के पास हो सकता है प्राइस को बदलने का, प्राइस को चेंज करने का पावर। समझ में आ रहा है? जैसे मोनोपोली मार्केट में सेलर के पास होता है बार्गेनिंग पावर मोनोपोली मार्केट में, जैसे परफेक्ट कंपटीशन में सेलर के पास कोई बार्गेनिंग पावर नहीं होता, सेलर चाह के भी प्राइस नहीं बदल सकता, समझा? तो बोला है मार्केट में बायर एंड सेलर होना चाहिए, एक प्रोडक्ट या सर्विस होना चाहिए जो खरीदना बेचना चाहते हो, बार्गेनिंग फॉर अ प्राइस होनी चाहिए, या तो सेलर के पास या तो बायर के पास होगा bargaining power, power to influence the price, power to affect the price, power to change the price, bargaining power. आगे knowledge about the market condition. बेटा ये क्या है, ये हम जनरली ऐसा अज्यूम करते हैं कि हम हमेशा रैशनल बायर एंड सेलर की बात कर रहे हैं। रैशनल मतलब क्या, ऐसा व्यक्ति जिसको सारी नॉलेज है मार्केट के बारे में, उसे पता है कि कौन सा प्रोडक्ट कहां पे कितने रुपए का मिल सकता है। And finally one price for a product और अ सर्विस। ऑब्वियसली एक गिवन पॉइंट ऑफ टाइम पे एक प्रोडक्ट का एक ही प्राइस होना चाहिए, ये कॉमन सेंस की बात है। अगर मैं मार्केट में गया एंड मैंने बोला कि ये मुझे मोबाइल चाहिए, तो दुकानदार ने बोला ठीक है ये मोबाइल फोन पचास हजार का, साठ हजार का, अस्सी हजार का, तुमको जो प्राइस देना है दे दो। ऐसा होता है? <laughs> अरे एक चीज का एक ही प्राइस होगा ना एक पॉइंट ऑफ टाइम पे, बस वही चीज यहां पे बोल रहा है। एलिमेंट्स ऑफ मार्केट। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट बात आती है बेटा classification of market, very very important, सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट वन का जो टॉपिक है वो यही है, क्लासिफिकेशन ऑफ Markets. यस, यहां तक बातें समझ में आ रही है या नहीं, या नहीं मुझे प्लीज बताएंगे फास्ट। यस, हम्म, चलिए ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। यस ओके, आगे बढ़ते हैं। सो देखेंगे सबसे पहले आते हैं बेटा जनरल क्लासिफिकेशन, कि जनरल वे में मैं मार्केट को कैसे क्लासिफाई करूं। तो जनरल वे में हम मार्केट को क्लासिफाई कर सकते हैं इन फॉर्म ऑफ क्या, प्रोडक्ट मार्केट या फैक्टर मार्केट, है ना। तो जनरल क्लासिफिकेशन है प्रोडक्ट मार्केट, फैक्टर मार्केट। फिर आता है ज्योग्राफिकल, ज्योग्राफिकल एरिया के बेसिस पर क्लासिफिकेशन, जैसे कि local market, regional market, national market, international market. फिर आता है टाइम के बेसिस पे very short period, short period, long period, very long या सेक्युलर पीरियड मार्केट। फिर आता है नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन, स्पॉट या कैश मार्केट, फॉरवर्ड या फ्यूचर मार्केट। फिर आता है रेगुलेशन के बेसिस पर regulated market, unregulated market, volume of business में wholesale market, retail market and type of competition में perfectly competitive, imperfectly competitive and इसके अंदर आता है फिर मोनोपोलिस्टिक, मोनोपोली एंड ओलिगोपोली। ठीक है, यस, ये क्या है, एक, एक ब्रॉड चार्ट है, एक सिंगल चार्ट है जिसमें मैंने टाइप्स है ना क्लासिफिकेशन मार्केट का बनाया है। अब हम एक एक को यहां पे डिटेल में देखेंगे, प्लीज ध्यान दीजिए। डिटेल में मतलब रिवाइज करेंगे। आइए, यस प्लीज ध्यान देंगे, चलिए प्लीज ध्यान देंगे। हाँ, तो यहां पे देखेंगे बेटा सबसे पहला क्या है बताइए। यहां पे सबसे पहला प्रोडक्ट मार्केट बोलते हैं। प्रोडक्ट मार्केट मतलब क्या, अब सुनना, इसके लिए जो डायग्राम बना है ये डायग्राम से आपको समझ में आ जाएगा। देखो ये क्या है बेटा, ये एक बिजनेस फर्म है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन क्या करते हैं, अपने गुड या सर्विस को बनाने के लिए उनको कुछ इनपुट लगते हैं, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन लगते हैं। तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो है जिस मार्केट से, जिस मार्केट से इनपुट्स खरीदता है, जिस मार्केट से फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन खरीदता है, उसे फैक्टर मार्केट बोलते हैं। तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन क्या करेगा, फैक्टर मार्केट से इनपुट लाएगा अपने बिजनेस में, ये इनपुट पे प्रोसेसिंग करेगा, इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करेगा। अब ये आउटपुट जो फाइनल गुड या सर्विस बन चुका है इसको बेचेंगे कहां? तो बोलते हैं जब हम फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को बेचते हैं तो उसे बेचा जाता है बेटा हमारे प्रोडक्ट मार्केट के अंदर। क्या बात समझ में आ रही, क्या बोल रहा हूं? उसे बेचा जाता है हमारे प्रोडक्ट मार्केट के अंदर, है ना। तो देखिए ध्यान देंगे, प्रोडक्ट मार्केट क्या होता है, द मार्केट। तो product market allocate goods to consumers, मतलब प्रोडक्ट मार्केट से कंज्यूमर्स को अपने फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज मिलते हैं, है ना। तो बोलते हैं it is market for goods and services in which households buy goods and services they want from firms. And factor market क्या होता है, बोलते हैं फैक्टर मार्केट है, होता है जहां पे फर्म्स बाय करते हैं रिसोर्सेज यहां से, जैसे कि land, labour, capital etcetera, to produce goods and services, है ना। तो factor market allocates productive resources to producers, है ना। तो फैक्टर मार्केट में हम जब हमारे इनपुट को खरीदते हैं तो जिस प्राइस पे हम इनपुट को खरीदते हैं उसे हम बोलते हैं फैक्टर प्राइस। तो factor market, product market. Next फिर हम बात करेंगे बेटा classification on the basis of geographical area. Classification on the basis of geographical, geographical area, please ध्यान देंगे। तो इसमें टोटल चार टाइप होते हैं, मैंने आपको बताया था, एक बार क्विकली बता देता हूं वापस से क्या है चार type. Local market, regional market, national market, international market, है ना। तो चलिए ध्यान देंगे, सबसे पहले लोकल मार्केट। लोकल मार्केट, अब देखो जितना मैं बोल रहा हूं उतना याद रखेंगे, ठीक है। हाँ, जितना मैं बोल रहा हूं उतना प्लीज याद रखेंगे, यहां पे प्लीज ध्यान दीजिए। लोकल मार्केट, लोकल मार्केट मतलब बेटा सुनना बात ध्यान से कि ये जब हमें क्लासिफिकेशन बुक में दिया है ना, तो इंस्टीट्यूट ने बुक में ही लिखा हुआ है। क्या लिखा है इंस्टीट्यूट ने बुक में? इंस्टीट्यूट ने बेटा बुक में लिखा है कि अब ये क्लासिफिकेशन आउटडेटेड हो चुका है, मतलब आज के जमाने में ये क्लासिफिकेशन उतना रेलेवेंट नहीं है, पर आपके बुक में दिया है तो पढ़ लो बस, ठीक है। इंस्टीट्यूट खुद ही बोलता है कि ये आजकल, ये क्लासिफिकेशन आजकल ये आउटडेटेड हो चुका है, लेकिन फिर भी अब इसे पढ़ने के लिए याद रखेंगे कि एमसीक्यू कैसा आएगा। आपको पूछेंगे लोकल मार्केट में हम कैसे गुड्स बेच सकते हैं, तो बोलते हैं when buyers and sellers are limited to a local area और रीजन। बोलते हैं जनरली क्या होता है कि जब हमारे बहुत ज्यादा पेरिशेबल, हाईली पेरिशेबल गुड्स होते हैं। अब पेरिशेबल गुड मतलब क्या, ऐसा कोई गुड जो जल्दी खराब हो जाए उसे पेरिशेबल गुड बोलते हैं। तो जो हाईली पेरिशेबल गुड्स होते हैं वो गुड्स को अगर मैं लम, अगर उन गुड्स को मैं क्या करूं बताइए, अगर उन गुड्स को मैं बहुत दूर जाके बेचूंगा दूसरे कंट्री में, दूसरे सिटी में, तो उतने टाइम पीरियड में वो गुड्स खराब हो जाएंगे। समझ में आ रहा है? इसलिए जो हाईली पेरिशेबल गुड्स होते हैं उन्हें लोकल मार्केट में बेच दो। ऐसे आपको लॉजिक याद रखना है। तो बोलते हैं हाईली पेरिशेबल गुड्स कहां पे बेचेंगे, लोकल मार्केट में बेचेंगे। बोलते हैं बल्कि आर्टिकल्स, तो ऐसी चीजें जो बहुत ज्यादा भारी भरकम होती है उसे बल्कि आर्टिकल बोलते हैं। बोलते हैं भारी भरकम चीजों को दूर जगह तक ट्रांसपोर्ट करने में बहुत कठिनाइयां होती है, इसलिए भारी भरकम चीजें बल्कि आर्टिकल को क्या करना बताइए, लोकल मार्केट में ही बेचना चाहिए। तो बोलते हैं highly perishable and bulky articles, इसको क्या करना चाहिए बताइए, लोकल मार्केट में ही हमें सेल करना चाहिए। इसका रीजन क्या बोलते हैं, बल्कि आर्टिकल का अगर हम ट्रांसपोर्ट करें तो बहुत ज्यादा ये अनइकोनॉमिकल, मतलब क्या बहुत महंगा पड़ सकता है हमें। ठीक है, आगे नेक्स्ट बोलते हैं ऐसा भी हो सकता है जैसे कि बेटा ये देखो, ये क्या है, ये क्या है बताइए, यहां पे ये कटिंग कर रहा है इसका, है ना, ये जो व्यक्ति है ये कटिंग कर रहा है। तो बच्चे मुझे पूछते हैं सर इसके तो बाल ही नहीं है, इस व्यक्ति के तो बाल ही नहीं है, तो कटिंग क्या कर रहा है? बेटा कटिंग हो चुकी है, ये कटिंग होने के बाद का फोटो है, समझ रहे हो बात को? हाँ चलो ध्यान दीजिए। तो मैं ये बोल रहा था आपको कि बहुत बार क्या होता है कि आप जो है कुछ सर्विसेज आपके लोकेलिटी से ही ले सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे हेयर कट कराना हो तो क्या मैं बैंगलोर से मुंबई जाऊंगा क्या हेयर कट कराने? है मैं क्या बैंगलोर से मुंबई जाऊंगा हेयर कट कराने? नहीं, ऐसा थोड़ी होता है। ठीक है, तो बोलते हैं कुछ ऐसी चीजें होती है जिनका क्या हमें लोकली ही वो सर्विसेज को अवेल करना पड़ता है। जैसे कि क्या है हेयर ड्रेसर की सर्विस एंड जो पेरिशेबल गुड्स है जैसे कि milk, egg, highly perishable goods and bulky articles कहां सेल करेंगे, लोकल मार्केट में। नेक्स्ट अगला देखेंगे रीजनल मार्केट। बोलता है बहुत बार कुछ ऐसे Markets होते हैं जिनका देखो, जिनका क्या बताए, which has a wider area. Wider area किसके रिलेशन में, लोकल मार्केट के रिलेशन में इनका थोड़ा वाइडर एरिया होता है। मतलब रीजनल मार्केट के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो सिर्फ एक सिटी, एक लोकेलिटी में नहीं, मल्टीपल सिटीज जो आजू बाजू में सिटीज होती है वहां पे इनके गुड्स बिकते हैं। जैसे कि क्या बताइए फास्ट बोलते हैं, जैसे कि आपका मेखेला चादर, तो मेखेला चादर अगर हमारे क्लास में कोई आसाम से कोई स्टूडेंट है तो बता सकता है कि मेखेला चादर जो है राइट, ये ट्रेडिशनल आसामीज साड़ी है। अब ये जो है आसाम के आसपास भी आपको साड़ी मिल सकती है, मतलब फ्यू एडजेसेंट सिटीज में या कुछ पार्ट्स ऑफ स्टेट में आपको ये मिलेगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही जगह पे मिलेगा, ऐसा नहीं है, कुछ एडजेसेंट आजू बाजू के सिटीज में भी अवेलेबल होता है क्या मेखला चादर। वैसे ही बेटा एक चेन है येवले चाय, तो जो लोग पुणे के होंगे, जो लोग नागपुर से बिलोंग करते होंगे, उनको पता होगा येवले चाय जो है ये क्या है, ये भी एक रीजनल मार्केट का एग्जाम्पल है। येवले चाय क्या है, इनकी चाय की चेन है, है ना, चाय की क्या है, चेन है। मतलब क्या, मतलब कि ये बेटा पुणे में, नागपुर में इनके बहुत सारे ऐसे शॉप्स हैं, है ना, बहुत सारे ऐसे टी स्टॉल्स है येवले चाय के, तो ये भी रीजनल मार्केट में आ जाता है, है ना। तो regional market covers a wider area such as few adjacent cities और पार्ट्स ऑफ स्टेट्स और क्लस्टर ऑफ स्टेट्स। क्लस्टर मतलब क्या, ग्रुप ऑफ स्टेट्स ऐसा। तो बोलते हैं the size of the market is generally large, मतलब क्या, लोकल मार्केट से थोड़ा सा लार्ज होता है रीजनल मार्केट। नेक्स्ट फिर बात आती है आपकी, बताइए नेशनल मार्केट। बोलते हैं नेशनल मार्केट मतलब क्या बताइए, बोलते हैं कि जब हमारा when the demand, when the demand for goods and services is limited to the national boundaries of a country, है ना, मतलब कि हमारे इंडिया की बाउंड्री के अंदर ही, हमारे इंडिया के बाउंड्री के अंदर ही जो गुड्स एंड सर्विसेज बिकते हैं, इंडिया के बाहर उतने नहीं बिकते, इसे बोलते हैं कि उन गुड्स एंड उन सर्विसेज का नेशनल मार्केट है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है हिंदी बुक्स, बोलते हैं Hindi books may have a national market in India and outside India one may not have a market for Hindi books. अब देखो ये क्या बता रहे हैं, ये पुराने जमाने की बातें बता रहे हैं। क्या आपको नहीं लगता कि इंडिया के बाहर भी हिंदी लैंग्वेज में बुक्स बिकती होगी? बिल्कुल बिकती होगी। तो वही बोल रहा हूं कि ये जो क्लासिफिकेशन हम अभी पढ़ रहे हैं ये पुराने जमाने का क्लासिफिकेशन है, इसको आज के समय पे आप एग्जैक्टली अप्लाई नहीं कर सकते, ये वाला ज्योग्राफिकल एरिया वाला, समझ में आ रहा है? यस। तो ध्यान देंगे वापस से, when the demand for goods और services limited to the national boundaries of a country, MCQ आता है, क्या बोलेंगे? तो हम बोलेंगे कि हमारा नेशनल मार्केट है। बहुत बार गवर्नमेंट भी ऐसी ट्रेड पॉलिसी बना सकता है which may restrict the trading of a commodity outside the country. मतलब क्या, जैसे कि अभी बीच में, अभी बीच में अनियंस बहुत महंगे हो गए थे, प्याज, अभी नींबू बहुत महंगे हो गए, आपको पता होगा, है ना। तो गवर्नमेंट ऐसा कर सकता है कि एक पॉलिसी बना दिया कि भैया अब इंडिया से प्याज और नींबू एक्सपोर्ट नहीं करना। मतलब अब क्या हो गया, पॉलिसी ही ऐसी बना दी कि इंडिया के बाहर हम बेच ही नहीं पाएंगे, तो प्याज और नींबू का फिर नेशनल मार्केट बन जाएगा अपने आप, क्योंकि गवर्नमेंट ने ऐसी पॉलिसी बना दी कि अब उसको एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। ऐसी एक्चुअल में पॉलिसी नहीं है, मैं आपको एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूं, है ना, वरना जो तेजस्वी बच्चे हैं वो जाके गूगल पे चेक करेंगे, फिर नीचे कमेंट करेंगे सर ये टाइम पे जो आपने पॉलिसी बोली ऐसे तो है ही नहीं। बेटा एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूं, ठीक है सर। आगे नेक्स्ट बात आती है बेटा क्या, इंटरनेशनल Markets, ठीक है। तो इंटरनेशनल Markets मतलब क्या, ऐसे गुड्स जो बहुत ही हाई वैल्यू के होते हैं, बहुत महंगे गुड्स होते हैं, एंड स्मॉल बल्क मतलब कि छोटी क्वांटिटी होती है लेकिन उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा होती है, ऐसे गुड्स का इंटरनेशनल मार्केट होता है।
जैसे कि गोल्ड, जैसे कि सिल्वर, इसका इंटरनेशनल मार्केट होता है। तो high value small bulk commodities जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे हम उसे बेच सकते हैं। मतलब इंडिया में, इंडिया का जो गोल्ड है वो यूएसए में भी बेच सकते हैं, है ना, इंडिया का गोल्ड जर्मनी में भी बेच सकते हैं, एटसेट्रा ऐसा। तो high value small bulk commodities का मार्केट कहाँ है? इंटरनेशनल मार्केट में होता है। क्या यहां तक बात समझ में आ रही है? तो जितना मैंने बोला है उस पर एमसीक्यू आएगा, ज्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। मुझे बताएंगे जल्दी से, हाँ मुझे बताएंगे बेटा जल्दी से आप कि क्या बात समझ में आ गई है। मैं देखो आपको, मैं जो चीज बोल रहा था ना वो लाइन भी आपको एक बार क्विकली बता देता हूं, एक बार क्विकली मैं बता देता हूं जल्दी से। तो अगर हम आ जाएंगे I C A I, I C A I dot O R G, है कैसा होगा इसका, हम्म I C A I dot O R G, हाँ हम्म ये रहा। फाउंडेशन कोर्स में गया, paper 4, study material, business economics, May 22, ये देखो चैप्टर 4 यूनिट 1। आइए देखो इसमें बता रहा हूँ आपको, इसमें देखो बता रहा हूँ कहाँ पे वो चीज़ लिखी है। देखो ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है बेटा, हम्म, अगर मैं आपको ले चलूँ, ये देखो, हम्म ये देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, ध्यान दीजिए। ये देखो क्या लिखा है, the above classification, page number 4.4 में लिखा है, the above classification has become more और less outdated as we may found that in modern days perishable goods also have international market. बोलते हैं आजकल ऐसा जरूरी नहीं है कि पेरिशेबल गुड्स जो है वो सिर्फ लोकल मार्केट में बिकते हो, आजकल तो ऐसा समय है कि हमारा जो पेरिशेबल गुड्स है वो इंटरनेशनल मार्केट में भी बिक सकते हैं। तो बोलते हैं कि ये जो है अबव क्लासिफिकेशन जो हमने अभी देखा, कौन सा ज्योग्राफिकल एरिया वाला, ये रिडंडेंट हो गया है, वैसे आउटडेटेड है, पर फिर भी इंस्टीट्यूट इस पे सवाल पूछता है तो वो मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट बात करेंगे बेटा, आइए जल्दी से अगली बात करेंगे यहाँ पे। यस, अगली बात करेंगे बेटा जल्दी से, क्या बताइए, classification of market on the basis of time. इसमें सबसे पहला एमसीक्यू बेटा आपको आता है कि ये कि हम Markets को टाइम के बेसिस पे क्लासिफाई कर सकते हैं, ऐसा किसने बोला था? तो इसका आंसर होता है बेटा, ये चीज बेटा बोली थी किसने बताइए, ये चीज बोली थी हमारे अल्फ्रेड मार्शल भाई साहब ने। तो ये एमसीक्यू आता है कि टाइम एलिमेंट, कि टाइम एलिमेंट, देखो देखो क्या लिखा है, Alfred Marshall, Alfred Marshall conceived the time element in markets and on the basis of this the markets are classified into. तो अल्फ्रेड मार्शल ने बताया था बेटा classification of market on the basis of time. देखेंगे यहाँ पे सबसे पहले होता है बेटा आपका क्या बताइए, सबसे पहले होता है very short period market, then short period, फिर आता है long period, very long period. Very short period market का दूसरा नाम है मार्केट पीरियड, याद रखेंगे ये भी ये आ सकता है। वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट को हम क्या बोलते हैं, इसे मार्केट पीरियड भी बोल सकते हैं। यहां पे क्या होता है बेटा, ये एक ऐसा टाइम पीरियड है जहां पे हमारा सप्लाई, ये ऐसा मार्केट होता है जहां पे हमारा सप्लाई फिक्स्ड होता है, हम सप्लाई को एकदम से इंक्रीज या डिक्रीज नहीं कर सकते। बोलते हैं जनरली पेरिशेबल नेचर के जो गुड्स होते हैं वो वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट में बिक सकते हैं। अब जैसे ही मैंने ये चीज बोली ना, तो कुछ बच्चों के दिमाग में अभी डाउट आएगा, क्या कुछ बच्चों के दिमाग में डाउट आएगा, सर आपने तो अभी बोला कि पेरिशेबल गुड्स तो कहां बिकेंगे, लोकल मार्केट में बिकेंगे, है ना। आया ना किसी कुछ लोगों के दिमाग में चीज, क्या कर सकते बेटा, जीवन है, है ना, क्या कर सकते, जीवन है, है ना। तो चलिए इन बच्चों के लिए हम बोलते हैं, एग्जाम्पल ले रहे हैं, जल्दी से सुनेंगे बात ध्यान से, ठीक है। मैं बोल रहा हूं स्वाति, है ना, मैं बोल रहा हूं, यस मैं बोल रहा हूं, प्लीज सुनेंगे ध्यान से। हम्म, रुको मैं इसमें कर देता हूं, ठीक है। तो हम इसके लिए एग्जाम्पल ले रहे हैं, प्लीज ध्यान देंगे जल्दी से। मैं बोल रहा हूं जैसे कि, चलिए हाँ, तो जैसे कि हम बात कर रहे हैं, यस चलिए आइए जल्दी से देखेंगे। मैं बोल रहा हूं बेटा, जैसे कि मैंने बोला कि यहां पे क्लास में जो है स्वाति, और कौन है, साहिल, फिर कौन है, पूरब, पूरब, और कौन है, पूजा, और कौन है, रितेश, ठीक है। तो स्वाति, साहिल, पूरब, पूजा, रितेश, मैंने बोला कि ये सारे लोग, ये सारे बच्चे जो हैं, ये सारे स्टूडेंट सीए स्टूडेंट हैं। तो मैंने अभी इन, इनका क्लासिफिकेशन किया है, classification on the basis of courses enrolled, कि वो कौन से कोर्स की पढ़ाई कर रहे हैं, इस हिसाब से मैं इनका क्लासिफिकेशन कर रहा हूं। अब मैं इनका क्लासिफिकेशन करूंगा बेटा on the basis of gender. अब मैं इनका क्लासिफिकेशन करूंगा on the basis of gender. तो मैं क्या बोलूंगा, मैं बोलूंगा स्वाति और पूजा ये लड़कियां हैं, और मैं बोलूंगा यहां पे कि साहिल और मैं बोलूंगा यहां पे बेटा कि साहिल, क्या हो रहा है यार ये, हाँ मैं बोलूंगा साहिल, पूरब एंड रितेश, ये कौन है? मैं बोलूंगा ये लड़के हैं, बॉयज हैं। तो आप ऐसा बोलेंगे क्या, अरे सर ऐसा कैसे, ऐसा कैसे, आपने सा, साहिल तो सीए स्टूडेंट है, वो अब लड़का कैसे हो गया? अरे बेटा यहां पे हम जेंडर के हिसाब से क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, यहां पे हम कोर्सेज के हिसाब से क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, तो सेम चीज का मल्टीपल क्लासिफिकेशन हो सकता है। वैसे ही मैंने बोला कि पेरिशेबल गुड्स को अगर एरिया के बेसिस पे क्लासिफाई करें तो पेरिशेबल गुड को कहां बेच सकते हैं? मैंने बोला लोकल गुड्स, लोकल मार्केट। मैंने बोला कि पेरिशेबल गुड्स को अगर मुझे बेचना है टाइम के हिसाब से, मार्केट, मार्केट क्लासिफिकेशन टाइम के हिसाब से, तो फिर कहां बेचूं? तो फिर बोलेंगे लोकल, फिर बोलेंगे वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट। समझा? वापस से मैंने बोला पेरिशेबल गुड्स, मतलब perishable goods geographical, geographical area के हिसाब से कहां पे बेचूं, तो हम बोलेंगे लोकल मार्केट। मैंने बोला पेरिशेबल गुड्स, मैंने बोला पेरिशेबल गुड्स मैं टाइम के हिसाब से कहां बेचूं, तो बोलेंगे वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट। ये लॉजिक समझ में आ रहा है क्या चल रहा है? यस और नो मुझे बताइए फास्ट जल्दी से। हाँ, और कुल्फी वाला भी आ गया था बेटा अभी, चलिए हाँ ठीक है। तो ध्यान देंगे तो क्या है, वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट, इसे मार्केट पीरियड भी बोलते हैं, प्लीज याद रखेंगे। यहां पे कौन से गुड्स बिकेंगे, यहां पे भी पेरिशेबल गुड्स बिकते हैं, है ना। यहां पे हम सप्लाई को एकदम से कम ज्यादा नहीं कर सकते हैं। तो ये एमसीक्यू आता है, in which type of market the supply is fixed, क्या बोलेंगे, very short period market. Next आता है शॉर्ट पीरियड मार्केट, जो कि वेरी शॉर्ट से थोड़ा बहुत बड़ा होता है, तो बोलते हैं which is slightly longer than very short period, वो शॉर्ट पीरियड होता है। बोलते हैं यहां पे हम सप्लाई को थोड़ा सा, यहां पे हम सप्लाई को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं by increasing the use of variable input. ओ, हम वेरिएबल इनपुट को बढ़ा के थोड़ा बहुत हमारे आउटपुट को यहां पे बढ़ा सकते हैं। यहां पे हम सप्लाई को बस थोड़ा बहुत ही एडजस्ट कर सकते हैं, मॉडरेटली एडजस्ट। नेक्स्ट आता है बेटा आपका क्या बताइए, लॉन्ग पीरियड मार्केट। बोलते हैं लॉन्ग पीरियड मार्केट में क्या होता है, लॉन्ग रन में सारे फैक्टर वेरिएबल हो जाते हैं, all factors become variable and यहां पे मैं दन दनादन सप्लाई को फुल्ली एडजस्ट कर सकता हूं, है ना। और जहां पे हमारा लॉन्ग रन का सप्लाई का डिमांड का इंटरसेक्ट करता है, वहां हमें मिलता है बेटा लॉन्ग रन इक्विलिब्रियम प्राइस या नॉर्मल प्राइस। नेक्स्ट आता है बेटा वेरी लॉन्ग पीरियड या सेक्युलर पीरियड। इस पे एमसीक्यू आता है कि वेरी लॉन्ग पीरियड मार्केट का दूसरा नाम क्या है, हम बोलेंगे सेक्युलर पीरियड मार्केट। समझ में आ रहा है? यस। बोलते हैं वेरी लॉन्ग पीरियड मार्केट क्या होता है, जिसका पीरियड बहुत ज्यादा लंबा होता है, मतलब वेरी लॉन्ग पीरियड मार्केट के अंदर बहुत सारे लॉन्ग पीरियड खत्म हो जाते हैं। समझ में आ रहा है? वेरी लॉन्ग पीरियड इतना ज्यादा लॉन्ग पीरियड होता है, उसके अंदर बहुत सारे लॉन्ग पीरियड्स खत्म हो जाते हैं, ऐसा। ठीक है, तो ध्यान देखेंगे तो यहां पे जो है इतना ही एमसीक्यू आता है, इतना ही याद रखेंगे। इसका समरी मैंने यहाँ पे बनाया कि देखो अगर आपको classification of market on the basis of time पे कभी भी एमसीक्यू आता है तो इन चीजों पे ही आ सकता है। याद रखेंगे मैं क्या बोल रहा हूं, प्लीज सुनेंगे बात ध्यान से। मैंने बोला वेरी शॉर्ट पीरियड या मार्केट पीरियड में क्या बोला मैंने, यहां पे सप्लाई हमारा फिक्स्ड होता है, इसको हम इंक्रीज या डिक्रीज नहीं कर सकते। तो जो पेरिशेबल गुड्स होते हैं जैसे कि वेजिटेबल्स वगैरह, ये वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट में ही बिकते हैं। ये समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं? आगे नेक्स्ट, नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे कि देखो चूंकि हमारा, देखो ये मैं बना रहा हूं सप्लाई कर्व, प्लीज ध्यान देंगे, ये मेरा बेटा क्या है, this is my supply curve, okay. बोलता है कि हमारा सप्लाई कर्व तो फिक्स्ड रहेगा क्योंकि वेरी शॉर्ट में वो चेंज ही नहीं होगा। मतलब कि हमारा जो प्राइस चल रहा है अभी मार्केट में, अगर समझो हमारा अभी प्राइस चल रहा है, ये, ये प्राइस हमारा चल रहा है पी थ्री, तो प्राइस में चेंज कैसे आएगा? बोलते हैं कि वेरी शॉर्ट पीरियड मार्केट में सप्लाई को हम चेंज नहीं कर सकते। तो वेरी शॉर्ट पीरियड में प्राइस में चेंज तभी आता है जब डिमांड कर्व बदल जाए। अगर डिमांड कर्व में चेंज आएगा तो ही प्राइस में चेंज आएगा। कहां पे बताइए? हमारे शॉर्ट पीरियड मार्केट में। ये समझ में आ रहा है? क्योंकि सप्लाई फिक्स्ड है, मतलब प्राइस में चेंज कब आ सकता है वेरी शॉर्ट पीरियड में? जब हमारा डिमांड चेंज होता है तब। नेक्स्ट, फिर शॉर्ट पीरियड मार्केट में क्या एमसीक्यू आ सकता है? मैंने बोला कि ये स्लाइटली लॉन्गर होता है वेरी शॉर्ट से, एंड यहाँ पे सप्लाई को मॉडरेटली एडजस्ट कर सकते हैं। लॉन्ग पीरियड में क्या होता है, यहाँ पे सप्लाई को हम फुल्ली एडजस्ट कर सकते हैं। आगे वेरी लॉन्ग पीरियड में क्या एमसीक्यू आता है कि वेरी लॉन्ग पीरियड मार्केट का दूसरा नाम क्या है, इसको बोलते हैं सेक्युलर पीरियड मार्केट। प्लीज याद रखेंगे एमसीक्यू, बस इतना ही इसमें इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट फिर बात आती है classification of market on the basis of nature of transaction. Guys come on, yes, जल्दी से सुनेंगे बात यार ध्यान से। आई होप आपको मजा आ रहा होगा अभी तक, राइट। ये देखो बेटा क्या होता है ना, हम एक तो क्या है कि हम रिवीजन के सहारे ही जीवित है, है ना। एक तो हमारा क्या बताइए, सुनना बात ध्यान से, मेरी बात थोड़ा सा सुनिए बेटा, है ना। एक तो हम अभी रिवीजन के सहारे ही जीवित है, हमारी अब जिंदगी रिवीजन क्लासेस के ऊपर ही चलेगी। रिवीजन अगर ढंग से किया तो ही हमारे अब मार्क्स आएंगे। कुछ ऐसे बच्चे हैं यहाँ पे, अब इनको करना रिवीजन से ही है, पर डाउट इनको पूछने हैं रेगुलर क्लास वाले, समझ रहे हो। करना रिवीजन से ही है लेकिन इनको डाउट पूछने हैं बेटा रेगुलर क्लास वाले, आप समझ रहे बात। तो ऐसी हरकतें कृपया करके ना करें। अब वैसे भी ऑप्शन नहीं बेटा, क्या करोगे, तो अभी जो रिवीजन चल रहा है जितना मैं बता रहा हूं बेटा उतने उसके साथ आप चलेंगे। <laughs> अगर आपको इतने डाउट्स आ रहे हैं समझ लीजिए अगर, है ना, तो अभी मेरे को पूछ रहे हैं कि सर हम क्या क्या क्वेश्चन था मैं खुद ही भूल गया कि पेरिशेबल गुड्स का पेरिशेबल गुड्स अगर लोकल मार्केट में ही सेल होता है तो आउट ऑफ स्टेट या कंट्री कैसे भेजते हैं उसको, इसके लिए क्या बोलेंगे? अरे भाई साहब, भाई कुछ नहीं बोलेंगे इसके लिए, आपको कोई पूछेगा नहीं इसके लिए, कोई आपको रीजन आके पूछेगा नहीं। आईसीएआई का प्रेसिडेंट इतना उनका टाइम नहीं बेटा कि आपको आके पूछेगा इसका कारण, कोई नहीं पूछेगा। आपको एमसीक्यू, एमसीक्यू करना है वैसे भी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। यस चलिए, तो यहाँ पे ध्यान देंगे तो क्या है पहला, क्या है बेटा, प्लीज ध्यान दीजिए। हाँ चलिए, तो अब यहाँ पे ध्यान देंगे बेटा, पहला जो है नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन के हिसाब से हम मार्केट को कैसे क्लासिफाई करते हैं, बोलते हैं स्पॉट मार्केट या फॉरवर्ड मार्केट। स्पॉट मार्केट को मैं बोलता हूं कैश मार्केट। स्पॉट मार्केट में क्या होता है, अभी के अभी मैं गुड्स या सर्विस खरीदता हूं, अभी के अभी उसका पेमेंट करता हूं, अभी का भी पेमेंट करूंगा या कुछ समय बात करूंगा। पर मेन चीज क्या होती है स्पॉट या कैश मार्केट में, हमें जो बायर है उसे गुड या सर्विस आज के आज मिल जाता है, समझा। तो स्पॉट मार्केट में क्या होता है, वेयर, वेयर क्या बताइए, where the goods and services are exchanged today itself for money payable, या तो अभी का भी पैसा दे दो या आपने एक आध महीने, एक दो महीने बाद दिया तो भी चलता, पर गुड या सर्विस आज के आज मिल जाता है मार्क स्पॉट या कैश मार्केट में। फॉरवर्ड या फ्यूचर मार्केट में बेटा क्या होता है, यहां पे जो है आज आपको गुड्स या सर्विस नहीं मिलता। फॉरवर्ड या फ्यूचर मार्केट में आज आपको पेमेंट भी नहीं करना है, हाँ आज आपका सिर्फ अग्रीमेंट होता है। तो बोलते हैं in this type of market it involves contracts with promise to pay. हम आज क्या करते हैं, सिर्फ अग्रीमेंट करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं सेलर के साथ या बायर के साथ। हम बोलेंगे कि मैं, मैं बोलूंगा, समझ लीजिए, मैं साहिल को बोलूंगा कि साहिल मैं तुम्हें तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर बेचूंगा पांच सौ रुपए का, समझा, मैं तुम्हें तीन महीने बाद रिलायंस का शेयर बेचूंगा पांच सौ रुपए का एक शेयर। आज हम बस ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, प्रॉमिस करेंगे एक दूसरे को कि तीन महीने बाद हम आपको जरूर शेयर देंगे और तीन महीने बाद आपको हमको पेमेंट करना पड़ेगा। ये होता है फॉरवर्ड या फ्यूचर मार्केट में। तो फॉरवर्ड या फ्यूचर मार्केट में आज आपको कोई गुड या सर्विस नहीं मिलता, आज हम बस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होते हैं, ठीक है। आगे नेक्स्ट, फिर इसके बाद बात आती है अगली, अगली बात आती है बेटा on the basis of regulation. बोलते हैं कुछ मार्केट होते हैं जो रेगुलेटेड मार्केट होते हैं, कुछ होते हैं जो अनरेगुलेटेड मार्केट होते हैं। रेगुलेटेड मार्केट का मतलब क्या होता है, जिनके ट्रांजैक्शंस के ऊपर गवर्नमेंट की निगरानी होती है। तो the market in which the transactions are statutorily regulated, law के हिसाब से उनके ट्रांजैक्शन में निगरानी रहती है, उसे रेगुलेटेड मार्केट बोलते हैं। जैसे कि स्टॉक एक्सचेंजेस, एमसीक्यू आता है कि स्टॉक एक्सचेंज किस प्रकार का मार्केट है, यह रेगुलेटेड मार्केट है। SEBI stock exchange board of India की निगरानी रहती है स्टॉक एक्सचेंज के सारे ट्रांजैक्शंस के ऊपर। नेक्स्ट आता है अनरेगुलेटेड मार्केट, ऐसा मार्केट जो फ्री मार्केट होता है, यहां पे कोई भी ट्रांजैक्शंस पे किसी की निगरानी नहीं होती है, जैसे कि सब्जी मंडी।
सब्जी मंडी में पांच किलो टमाटर बेचा एक सब्जी वाले ने, तो उसके क्या ट्रांजैक्शन की नोटिंग होती क्या कहीं पे? उसके ट्रांजैक्शन को निगरानी रखता कि नहीं? वो अनरेगुलेटेड मार्केट है। चिल्टू बात है। नेक्स्ट, हाँ, फिर बात आती है बेटा classification of of market on the basis of volume of business, very very important. बोलते हैं दो टाइप के मार्केट हो सकते हैं, होलसेल या रिटेल मार्केट। होलसेल मार्केट क्या होता है? ऐसा मार्केट जो ट्रेडर्स के बीच में होता है, मतलब कि मैन्युफैक्चरर क्या करेगा, रिटेलर को, मैन्युफैक्चरर रिटेलर को बेचेगा, या तो मैन्युफैक्चरर पहले होलसेलर को बेचेगा, होलसेलर रिटेलर को बेचेगा, मतलब ट्रेडर्स के बीच में होता है ये। तो transactions in wholesale market take place between traders. तो यहां पे जनरली होलसेलर रिटेलर को गुड्स बेचता है बल्क क्वांटिटी में, है ना, ऐसे एक दो यूनिट नहीं, बल्क क्वांटिटी, है ना, बड़ी क्वांटिटी में गुड्स एंड सर्विसेज बेची जाती है यहाँ पे, ठीक है। तो the wholesale market is a market where the commodities are bought and sold in bulk और लार्ज क्वांटिटी। ये एमसीक्यू आ सकता है, कौन से मार्केट में बल्क या लार्ज क्वांटिटी में हम गुड्स बेचते हैं? होलसेल मार्केट। रिटेल मार्केट क्या होता है? ये होता है बेटा, this is the market for ultimate consumers. मतलब इसके लिए बेटा शब्द होता है हमारे पास कि हम जो है रिटेल मार्केट को बोलते हैं B to C, business to customer. यहां पे रिटेलर कस्टमर को गुड्स बेचता है। होलसेल मार्केट को हम बोलते हैं बेटा B to B, business to business. यहां पे एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन दूसरे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को गुड्स एंड सर्विसेज बेचता है। तो बी टू बी क्या है बताइए? Wholesale. And B to C क्या है? Retail market. रिटेल मार्केट में स्मॉल क्वांटिटीज में गुड्स एंड सर्विसेज बिकते हैं, होलसेल मार्केट में बल्क या लार्ज क्वांटिटी में गुड्स एंड सर्विसेज बिकते हैं। नेक्स्ट आती है बेटा बात classification of markets on the basis of competition. बोलते हैं दो टाइप्स होते हैं, perfect competition, imperfect competition. Perfect competition बेटा एक ऐसा मार्केट होता है जहां पे सेलर के पास कोई भी बार्गेनिंग पावर नहीं होती, तो your sellers have no bargaining power. इसका मतलब क्या है कि परफेक्ट कंपटीशन एक ऐसा मार्केट होता है जहां पे सेलर्स अगर चाहे भी तो भी वो मार्केट की प्राइस नहीं बदल सकते। मार्केट में जो प्राइस चल रही है उस प्राइस पे ही सेलर्स को अपने प्रोडक्ट को बेचना ही पड़ता है। इसे बोलते हैं बार्गेनिंग पावर नहीं है। तो सेलर्स को जो मार्केट में प्राइस चलती है वो एक्सेप्ट करनी पड़ती है, इसलिए हम परफेक्ट कंपटीशन फर्म्स को बोलते हैं प्राइस टेकर, अंडरटेकर होते हैं ये लोग, है ना। आगे, और ये लोग कौन होते हैं? ये लोग केन होते हैं। इम्परफेक्ट कंपटीशन, ये लोग क्या करते बताइए? चोक स्लैम देते हैं। क्या मोनोपोली, ओलिगोपोली एंड क्या? ओलिगोपोली। वाह जबरदस्त हो गया तुम। मोनोपोली, ओलिगोपोली एंड क्या बताइए? एंड मोनोपोलिस्टिक, क्या बताइए? मोनो, मोनोपोलिस्टिक, तो मोनोपोली, ओलिगोपोली एंड मोनोपोलिस्टिक होता है यहाँ पे, राइट। यहाँ पे जो है इम्परफेक्ट कंपटीशन हम कब बोलते हैं? ऐसा मार्केट जहां पे सेलर के पास या तो फुल या तो सम बार्गेनिंग पावर हो, मतलब कि अगर सेलर के पास थोड़ा बहुत भी प्राइस को चेंज करने का पावर है तो हम बोलते हैं कि वो मार्केट इम्परफेक्ट कंपटीशन में आता है। समझ में आ रहा है? आगे यस, फिर हाँ, फिर प्लीज आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। हाँ आगे बढ़ेंगे। सर आप हंसते ही रहते हो हमेशा, तो बेटा रोते रोते तो थोड़ी बढ़ाऊंगा अंकुर, है ना। चलिए आगे देखेंगे नेक्स्ट। अगली बात क्या है बताइए, यहां पे परफेक्ट कंपटीशन। तो परफेक्ट कंपटीशन यहां पे देखेंगे क्या है। परफेक्ट कंपटीशन एक ऐसा मार्केट होता है जहां पे where there are many sellers and many buyers selling identical products to many buyers. मतलब क्या, यहां पे सब सारे सेलर्स के प्रोडक्ट्स आइडेंटिकल होते हैं, होमोजेनस होते हैं, बिल्कुल सेम होते हैं। हर एक सेलर सेम तरीके का प्रोडक्ट बेच रहा है, सेम प्राइस पे बेच रहा है, परफेक्ट कंपटीशन। इसके बारे में डिटेल में हम यूनिट थ्री में पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट आते हैं बेटा मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन मतलब क्या है, यहां पे भी मेनी सेलर्स होते हैं, मेनी बायर्स होते हैं, लेकिन यहां पे डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स बेचते हैं सेलर्स। यहां पे जो सेलर्स हैं ये डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स बेचते हैं। डिफरेंशिएशन का मतलब क्या होता है कि products are similar but not identical. समझ में आ रहा है कि वो कि वो हमारी दोस्त है लेकिन नहीं है, मतलब क्या, differentiated products are similar but not identical. समझ में आ रहा है? तो डिफरेंशिएटेड इसे बोलते हैं। जैसे कि शैम्पू है ना, सोप बोलते हैं, सारे सोप सारे शैम्पू सेम ही काम करते, लेकिन सब में थोड़ा थोड़ा कुछ डिफरेंस होता है ऐसा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। इसके बाद हाँ फिर आते हैं बेटा मोनोपोली। मोनोपोली एक ऐसा मार्केट होता है जहां पे सिंगल सेलर होता है, एक ही सेलर होता है, है ना, एक ही सेलर होता है, बायर्स बहुत सारे होते हैं। तो मोनोपोली, मोनो मतलब क्या सिंगल, पोली मतलब क्या सेलर, तो सिंगल सेलर मोनोपोली, खत्म, टाटा बाय बाय। यहां पे जो है प्रोडक्ट्स एक्सट्रीमली डिफरेंशिएटेड होते हैं, ये एमसीक्यू आता है और बच्चे ये गड़बड़ करते हैं। अगर आपको सवाल आए कि एक्सट्रीम डिफरेंशिएशन कहां पे होता है, क्या बोल रहा हूं, अगर आपको सवाल आए एक्सट्रीम डिफरेंशिएशन कहां पे होता है, क्या बोलोगे, क्या बोलोगे, मोनोपोलिस्टिक नहीं, monopoly. Extreme, extreme product differentiation का मतलब होता है कि हमारे जैसा प्रोडक्ट किसी और का है ही नहीं। समझ रहे बात को? हाँ, एक्सट्रीम प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन मतलब क्या, हमारे जैसा प्रोडक्ट किसी और का है ही नहीं, तभी तो हमारी मोनोपोली होगी। इसलिए बोला है एक्सट्रीम प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन। अगर एमसीक्यू आए कि एक्सट्रीम प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन कहां पे होता है, तो क्या बोलोगे, एक्सट्रीम प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन मोनोपोली में होता है, याद रखेंगे।
राइट। हमारा ऐसा प्रोडक्ट है जिसका कोई सेल, जिसका कोई कंपटीशन ही नहीं है मार्केट में, हमारे प्रोडक्ट के जैसा कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट मार्केट में है ही नहीं, तभी तो हमारी मोनोपोली है। एंड ओलिगोपोली का मतलब क्या होता है, जहां पे फ्यू सेलर्स होते हैं, फ्यू सेलर्स होते हैं, जैसे कि आपका टेलीकॉम इंडस्ट्री, यहां पे चार ही सेलर है, वोडाफोन आइडिया, वोडाफोन आइडिया एक ही, हाँ वी, वोडाफोन आइडिया एक ही, हाँ Vodafone Idea, Airtel, Jio and BSNL, चार ही सेलर है अभी टेलीकॉम इंडस्ट्री में, चार ही मेजर सेलर है। तो ये ओलिगोपोली इंडस्ट्री जहां पे दो से लेकर दस तक सेलर्स होते हैं जनरली, टू टू टेन सेलर्स, ऐसा फ्यू सेलर्स। इसलिए नेक्स्ट, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, एक, एकदम ही आपको क्विक इसमें ओवरव्यू दिया है आपको चारों Markets का, यस ध्यान देंगे। तो बोलते हैं number of sellers perfect competition में बहुत ज्यादा होते हैं, मोनोपोलिस्टिक में भी ज्यादा होते हैं, ओलिगोपोली में फ्यू सेलर्स होते हैं, फ्यू, एंड मोनोपोली में तो एक ही सेलर होता है। नेक्स्ट, प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, हमारे और दूसरे सेलर के प्रोडक्ट में कितना डिफरेंस है। परफेक्ट कंपटीशन में हमारे प्रोडक्ट में और दूसरे सेलर के प्रोडक्ट में कोई डिफरेंस होता ही नहीं, दोनों सेम प्रोडक्ट बेचते हैं, इसलिए कुछ भी प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन नहीं है। मोनोपोलिस्टिक में थोड़ा बहुत प्रोडक्ट, प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन हो सकता है, मोनोपोलिस्टिक में एक्सट्रीम प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है, ये एमसीक्यू आता है। एंड ओलिगोपोली में नन टू सब्सटैंशियल, बहुत बच्चों को यह समझ में नहीं आता। हम आगे पढ़ने वाले बेटा टाइप्स ऑफ ओलिगोपोली। कुछ ऐसी ओलिगोपोली होती है जहां पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन नहीं होता, कुछ ऐसी ओलिगोपोली होती है जहां पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है। मतलब कि ओलिगोपोली में या तो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होगा नहीं, या तो प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन काफी ज्यादा हो सकता है, इसलिए लिखा है नन टू सब्सटैंशियल। ये लॉजिक है उस बात का, है ना। चलिए आगे next, price elasticity of demand of the firm. बोलते हैं परफेक्ट कॉम्पिटिशन में इनफाइनाइट होता है, मोनोपोलिस्टिक में लार्ज होती है प्राइस इलास्टिसिटी, क्योंकि देखो हमारे जैसा प्रोडक्ट बाकी लोगों का भी है थोड़ा बहुत, है ना, सब्स्टिट्यूट्स हैं हमारे। कैसे मोनोपोलिस्टिक में हमारे और दूसरों के प्रोडक्ट में थोड़ा सा ही डिफरेंस है, तो अगर हमने हमारा प्राइस बढ़ाया तो हमारा डिमांड ज्यादा कम हो जाता है। लोग बोलते हैं इसका प्रोडक्ट छोड़ो दूसरे का खरीदते हैं, तो इससे थोड़ा सा लार्ज वैल्यू होती है प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की। परफेक्ट कंपटीशन में तो सारे के सारे क्लोज सब्स्टिट्यूट्स हैं, सारे प्रोडक्ट्स एक दूसरे के क्लोज सब्स्टिट्यूट हैं, तो यहाँ पे इनफाइनाइट होते हैं क्या प्राइस इलास्टिसिटी। ओलिगोपोली में स्मॉल वैल्यू होती है, मोनोपोली में भी स्मॉल वैल्यू होती है प्राइस इलास्टिसिटी की। क्यों? क्योंकि मोनोपोली ओलिगोपोली वाले अगर प्राइसेस बढ़ा भी दे तो भी बहुत ज्यादा डिमांड कम नहीं होता। डिमांड कम होगा पर थोड़ा सा ही होगा, बहुत ज्यादा कम नहीं होगा, इसलिए स्मॉल लिखा है। Next, degree of control over price, इसको ही बोलते हैं बेटा बार्गेनिंग पावर होना। परफेक्ट कंपटीशन में बार्गेनिंग पावर होता ही नहीं, क्योंकि हमको मार्केट में जो प्राइस चल रही है उसी एक्सेप्ट करना पड़ेगा। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में थोड़ा बहुत बार्गेनिंग पावर होता है, ओलिगोपोली में भी थोड़ा बहुत होता है, लेकिन मोनोपोली में बहुत ज्यादा बार्गेनिंग पावर होता है। हम अकेले सेलर हैं मार्केट में, हम हमारे हिसाब से प्रोडक्ट की प्राइसिंग सेट करते हैं। यहां पे हमारा फर्स्ट सेशन बेटा खत्म होता है, किसका बताइए? Economics Chapter 4 का। आई होप कि आपको आया होगा मजा आज के हमारे इस सेशन में। आपको दिख रहा होगा बहुत ही क्विक वे में मैं आपको कवर करवा के दूंगा इस चैप्टर को। जो जो एमसीक्यूज आ सकते हैं वो सारे मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। जो जो एमसीक्यूज आ सकते हो मैं सारे आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, राइट। एंड जो है एमसीक्यू प्रीमियर लीग 1 बजे मंडे को आएगा बेटा, 1 बजे जरूर आप सबको आना है एमसीक्यू प्रीमियर लीग में। अभी के अभी जाके, अभी के अभी जाके इस, है ना, हमारे इस 1 बजे वाले सेशन को जरूर एनरोल कर लेना, मैंने लिंक बना ली है, राइट। एंड साथ ही साथ आज शाम को 7 बजे 2 आवर का सेशन है, है ना, 2 आवर्स का सेशन है आपका आज शाम को 7 बजे। BCK Chapter 5 हम खत्म कर देंगे 2 घंटे में, ठीक है। यस, बहुत ही क्विक वे में होने वाला है, याद रखेंगे। नेक्स्ट फिर आता है आपका न्यू टाइमिंग 16 में से क्या है बताइए, 1 पीएम को होगा, जिसमें मैंने आपको बता दिया मंडे वेडनेसडे फ्राइडे को हम करेंगे MCQ and Tuesday Thursday Saturday को हम क्या करेंगे, रिवीजन। इसका मतलब है कि हमारा नेक्स्ट सेशन Economics Chapter 4 का कब होने वाला है, अगले ट्यूसडे को, क्योंकि मंडे को तो 1 बजे एमसीक्यू प्रीमियर लीग है, तो अगला जो ट्यूसडे अभी जो आने वाला है ट्यूसडे, तब होगा इसका सेकंड लेक्चर, याद रखेंगे, ठीक है, किसका, Economics Chapter 4 का, राइट। आगे दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, राइट। आ, मेरे सारे सेशंस एक जगह पे आपको यहां पे मिल जाएंगे। एंड साथ ही साथ दोस्तों क्या बताइए, आप जो है आरटीबी एमटीबी बैच, हमारा एकाग्रता बैच जो 1.0 स्टार्ट होने वाला है 26 में से 2.0 स्टार्ट होगा 16 जून से, इसे ज्वाइन कर सकते हैं। MVSIR कोड यूज कर सकते हैं बेटा Subscription लेने के लिए आप, तो आपको एडिशनल डिस्काउंट्स मिल जाएंगे आपके Subscription पे। Unacademy की वेबसाइट वगैरह पे जाके ले सकते हैं, या आप ले सकते हैं कॉम्बो जिसमें आपको फाउंडेशन इंटर दोनों की क्लासेस एक ही Subscription पे मिल जाती है, right. So thank you so much guys. जरूर जरूर जरूर, है ना, जरूर कमेंट करके आपको बताना है कि आपको मुझसे पढ़ के कैसा लगता है। एंड, एंड जो है जरूर बताइए, लाइक करें वीडियो को। थैंक यू सो मच। अपना ख्याल रखें, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें, क्योंकि हम हमारे पेरेंट्स के बिना कुछ भी नहीं है। 7 बजे मिलेंगे बेटा आज इस यूट्यूब चैनल पे। Thank you so much, bye bye.